Hello guys, I am PUSHPENDRA DHAKAD, स्वागत करता हूँ आपको Fly high academy Bhopal में। संस्कृत में reading कैसे करें, संस्कृत कैसे पढ़ें। जब आप क्लास सिक्स्थ में आ जाते हो तो आपके सामने आता है एक नया सब्जेक्ट जिसका नाम है संस्कृत। अब संस्कृत में ये होता है कि आप सिक्स्थ क्लास में हो कि आपको शुरुआत से पढ़ने का तो रहता ही नहीं है। जब आप हिंदी या इंग्लिश या अदर लैंग्वेजेस क्लास फर्स्ट से या फिर के जी वन के जी टू से पढ़ते हैं तो आपको वहाँ पर उनके वर्ण सिखाए जाते हैं, उनको पढ़ने का तरीका सिखाया जाता है, बोलने का तरीका सिखाया जाता है। लेकिन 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 जब आप संस्कृत पढ़ते हैं तो वो होती है आपकी क्लास सिक्स्थ से, कक्षा छः से आप संस्कृत पढ़ना चालू करते हैं, आपका सब्जेक्ट आता है। तब क्या होगा, तब ये होता है कि सीधा आपके सामने आ जाता है पूरा का पूरा चैप्टर। तो उसको रीड कैसे करें, पढ़े कैसे, कुछ उसके नियम, कुछ उसके रूल्स ज़रूर होते हैं जिसको हमें समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए। अगर आपको वो चीज़ें आती हैं तो आपको संस्कृत पढ़ने में, संस्कृत की reading करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये वीडियो मैंने बेसिकली जो बिगिनर्स हैं, जिनको संस्कृत पढ़नी नहीं आती है या फिर संस्कृत पढ़ने में समस्या आती है, उन लोगों के लिए है। ये एडवांस नहीं है ये वीडियो, तो जो एडवांस संस्कृत की बात सोच रहे हैं तो कृपया वो वीडियो ना देखें, नहीं बाद में डिसलाइक कर देते हैं, साला बताओ पैसे ले रहे हैं क्या आपसे, या फिर पैसा आपको ज़बरदस्ती, आपको पेड क्लासेस चल रही हैं कि आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो आपने वीडियो डिसलाइक मार दिया। ये सब एजुकेशनल चैनल है, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है और इन्फॉर्मेशन अच्छी या बुरी नहीं होती, लाइक या डिसलाइक का सिस्टम ही नहीं है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अप्रिशिएट कर सकते हैं, लेकिन एक बार डिसलाइक क्यों करना, तो ऑब्वियस ही बात है। तो उसी तरीके से मैं सिर्फ ये वीडियो सिर्फ बिगिनर्स के लिए लाया हूँ। तो अगर गाइज आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको संस्कृत सीखना है, इंग्लिश सीखना है, हिंदी सीखना है, या फिर आपको, अ, क्लास में अपनी क्लास में टॉप करना है, आपको मैथ्स में टॉप करना है, सोशल में टॉप करना है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि एक सब्सक्राइब आपको फेल होने से बचा सकता है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं संस्कृत को कैसे पढ़ना है, कैसे उसकी reading करनी है। जैसे मैं एक सेंटेंस ले लेता हूँ, अब इसको कैसे पढ़ेंगे, तो यहाँ पे सा लिखा है और यहाँ पर विसर्ग लगे हैं। तो सबसे पहले हमें विसर्ग का जो उच्चारण होता है, इसका प्रोनाउंसिएशन हा होता है। क्या होता है, हा। तो यह सह, तो इसको पढ़ेंगे सह, सह गच्छति। देखो बिल्कुल हिंदी जैसे ही पढ़ना है। जनरली आपसे टीचर यही कह देते हैं कि संस्कृत तो हिंदी जैसा ही होता है, जैसे हिंदी पढ़ते हो वैसे आप संस्कृत पढ़ लो। बट चूंकि कुछ इसके नियम होते तो संस्कृत और हिंदी सेम तो है नहीं है, दोनों अलग-अलग लैंग्वेज है, तो दोनों के अपने अपने रूल होंगे, दोनों लैंग्वेज एक जैसे कैसे हो सकती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम विसर्ग की बात करें, विसर्ग को इस तरीके से पढ़ना तो हा प्रोनाउंसिएशन आएगा, बट ये सॉफ्ट हा आएगा, बहुत तेज वाला हा नहीं आएगा। शह, सह, सह गच्छति, शह, सह नहीं बोल रहा हूँ, सह, सह, ह, ह, सह गच्छति। अगर आप सोचोगे ये तो हा है तो सह बोल दो, शह, शह, शह गच्छति, शह गच्छति।
वह जाता है, सह गच्छति, सह गच्छति। जैसे मैं अगर किसी का नाम लिखूं, जैसे नाम लिख देता हूं मैं, ये लिख देता हूं मैं ये, और विसर्ग लगा दिया तो हो जाएगा सुरेश है। क्या हो जाएगा? सुरेश है। हाँ नहीं, ये सॉफ्ट मतलब हाँ नहीं है कि सुरेश हा, तो ये सुरेश है, है है मतलब सॉफ्ट हा आता है, सुरेश है, सुरेश है। और अगर मैं बोलूँ सुरेश है गच्छति, मतलब कि सुरेश जाता है। समझ में आ गया? तो मतलब बेसिकली जो क्या होता है, जो विसर्ग का प्रोनाउंसिएशन है ह, तो शह सुरेश है, राम है, श्याम है, पुष्पेंद्र है, धाकड़ है। तो मतलब यहाँ पर आपको विसर्ग जो होते हैं इस तरीके से बोलना होता है। तो आपको अब ये विसर्ग जहाँ पर भी आएंगे आपको पढ़ने में समस्या नहीं होगी। चलिए अब हम दूसरे तरीके से दूसरे उच्चारण पर आते हैं। देखिएगा नया सेंटेंस हमने लिखा है, नया वाक्य लिखा है, अहम पठामि। तो हमेशा ध्यान रखना जब भी ऊपर ये वाली जो बिंदी होती ना, इसको बिंदी में हम सीधा हिंदी में क्या बोलते हैं, इसको ना बोलते हैं, बट एक्चुअल में ये जो होता है ये माँ होता है। क्या होता है? माँ, माँ में हलंत। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था, लिख सकता था अहम पठामि, अहम पठामि, अहम पठामि, मैं पढ़ता हूँ। अहम तो मतलब ये जो बिंदी आती है ना, ये माँ का उच्चारण करता है। जैसे ये लिखा है, तो अगर ये लिखा है तो इसको पढ़ेंगे यू यम। क्या पढ़ेंगे? यू यम, यू यम, ये माँ और हलंत। तो ये जो बिंदी होती है ऊपर जो लगा रहता है कोने में लिखा रहता है, तो जनरली ये माँ और हलंत का काम करता है, मतलब माँ का काम करता है। तो यू यम, अहम, आवाम, ये माँ, आवाम, वयम, तो माँ, अहम तो माँ। तो जैसे आप कहीं भी ऊपर लिखा होगा तो आप यहाँ पर क्या, जैसे जैसे ये कुछ भी लिखा है, जैसे ये लिखा है और इसके ऊपर ऐसे ये लिखा है, तो हो जाएगा वृक्षम। क्या हो जाएगा? वृक्षम। मतलब एक मैं पढ़ के बता रहा हूँ कि अगर इसके ऊपर ऐसे अगर ये बिंदी रखी है तो हो जाएगा वृक्षम। मतलब यहाँ पे अम, माँ, माँ का साउंड आएगा। कौन सा साउंड आएगा? माँ का साउंड आएगा। ठीक है, जैसे ये लिखा हुआ है छ और इस पे माँ, ये हो जाएगा क्षेत्रम। क्या हो जाएगा ये? क्षेत्रम। तो बेसिकली क्या है, तो बेसिकली क्या है, जैसे अगर ये लिखा है, ये लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब लिखा है कि ये, ये लिखा है क्षेत्रम। क्या लिखा है ये? क्षेत्रम। अगर ये ऐसे लिखा है और ये ऐसे बिंदी लिख दी, हो जाएगा अहम। क्या हो जाएगा? अहम। ठीक है, तो मतलब बेसिकली आप समझ रहे होंगे कि जो ऊपर जैसे जो बिंदी रखी है इसको माँ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? माँ। समझ में आ गई बात? तो इस तरीके से आप दो तरह की चीज़ें सीखे, एक तो विसर्ग का सीखे आप और दूसरा ये बिंदी जो अनुस्वार होता है, ये दो बिंदु में। तो इनका आपको बेसिकली प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से करना है। मोस्टली जो चीज़ें हैं वो हिंदी को ही फॉलो करती हैं, बट कुछ कुछ इसके नियम होते हैं पढ़ने के, उनको इस तरीके से पढ़ते हैं। तो जो मेन सबसे ज़्यादा आपको शुरुआत होगी संस्कृत पढ़ने में, वो सबसे ज़्यादा शुरुआत यही है कि जब दो बिंदी आए तो हा होता है और एक बिंदी हो तो माँ होता है। जैसे वयम, अहम, ग्रामम, क्षेत्रम, कोकिलम, मतलब कोई भी नाम में अम आएगा तो जैसे इस तरीके से ये बिंदी रखी है तो माँ आएगा, ठीक है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही और इस वीडियो में बस इतना ही है संस्कृत को reading करने के लिए या फिर संस्कृत को कैसे पढ़ें। तो गाइज अगर आपको और भी संस्कृत बोलने सीखना है, उसके टिप्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं संस्कृत पर जो बेसिक संस्कृत ग्रामर को बिलोंग करते हैं, और अगर आप उनको पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल जो बेसिक से जो संस्कृत है, जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक के बच्चे हैं उनको तो ज़रूर देखना चाहिए। और जो आपका एग्ज़ाम दे रहे हैं, जो टीचर के लिए संस्कृत का टीचर बनना चाहते हैं, उनको भी ये बिल्कुल देखना चाहिए। जो M P TET, U P TET या फिर जो भी टेट एग्ज़ाम दे रहे हैं संस्कृत के लिए, उनको ये ज़रूर देखना चाहिए ताकि उनका बेसिक क्लियर रहे, ताकि वो इनका बेसिक क्लियर रहेगा तो वही आगे टीचर बनेंगे, वही बच्चों को पढ़ाएंगे, तो उनका बेसिक क्लियर रहेगा तो बच्चों का ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और हाँ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिए, शेयर ज़रूर करें ताकि लोगों तक ज्ञान जाए, ज्ञान फैलेगा तो ज्ञान बढ़ेगा, ज्ञान सबको मिलता रहेगा। वीडियो का अंत देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.